खास पेशकश हमारी buzzing stocks, जिसमें हम बात करते हैं खबरों वाले शेयरों की, जहां पर खबरों के चलते देख रहा, देखने को मिल रहा है एक्शन, क्या होना चाहिए आपका रिएक्शन ये बताएंगे रवि जी, खबर बताएंगे हम, और रणनीति आपको बनानी, अपने खुद निर्णय लेना होगा सोच समझ करके सुनने के बाद कि आखिर में क्या करना चाहिए। चलिए एक एक करके जरा स्क्रीन पर कंपनियों को लेकर के आइए और उसके बाद से उन पर चर्चा करते हैं। सबसे पहले Torrent Power पे खबर आई है आज सर कि कंपनी को करीब साढ़े तीन हज़ार करोड़ से ज़्यादा का एक ऑर्डर मिला हुआ है और कंपनी को ये जो ऑर्डर मिला है वो 300 मेगावाट के विंड सोलर हाइब्रिड प्रोजेक्ट लगाने के लिए ये ऑर्डर कंपनी को मिला है। 24 महीने करीब दो साल में कंपनी इन ऑर्डर्स को पूरा करेगी और इसी के चलते आज हम देख रहे हैं कि शेयर में काफ़ी शानदार मूव देखने को मिल रहा है और आ, करीब आठ परसेंट के आसपास की तेज़ी यहाँ पर देखने को मिल रही थी जब शुरुआती कारोबारी सत्र में, और अभी भी चार परसेंट के आसपास की, की मजबूती बनी हुई है, बारह सौ के आसपास का आ, स्तर देखने को मिल रहा है। आपकी क्या सलाह रहेगी सर Torrent Power के ऊपर?
देखिए, स्टॉक कंटिन्यू अप ट्रेंड में रहा है और इससे पहले भी मैंने आप लोगों को बोला जब भी इसमें डिप आए लॉन्ग टर्म के लिए खरीदारी कर रहे हो तो ये एक ऐसा स्टॉक है जिससे कि पावर के वैसे मैंने सभी ऐड कराए हैं। Torrent Power को मैं इसलिए आप लोगों को ज़्यादा रिकमेंड नहीं करता हूँ क्योंकि मैं भी थोड़ा छोटा सोचता हूँ। मुझे लगता है कि अगर पचास रुपये से लेकर के पाँच सौ रुपये के बीच में है तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगेगा। सब पॉकेट में जितना जेब खर्च में बचता है उसको आप लगा सकते हैं। बारह सौ रुपये का स्टॉक है, लेकिन ये कहूँगा कि ये भी अच्छा स्टॉक है, अंडर वैल्यूड स्टॉक है। चौदह सौ पचास के लक्ष्य आपको आने वाले समय में देखने को मिल सकते हैं। स्टॉप लॉस की बात की जाए तो यहाँ पर ग्यारह सौ पचास के जब तक नीचे ट्रेड नहीं होता तब तक कोई रिस्क नहीं है। तो मुझे लगता है कि इस न्यूज़ का इम्पैक्ट लॉन्ग टर्म पे पॉजिटिव होगा। इमीडिएट उसका रिएक्शन भले दिखा है लेकिन धीरे धीरे करके वापस आप इसको खरीदारी कर सकते हैं।
चलिए, तो ये राय यहाँ पर निकल करके आती हुई, और इस बीच हमारे एक दर्शक हैं जो कि इरेडा के बारे में जानना चाह रहे हैं। सर अभी किसी का नाम नहीं लिया, लेकिन इरेडा पे हमने डिटेल में चर्चा की है, तो कार्यक्रम समाप्त होने के बाद आप थोड़ा सा पीछे जाकर के पूरे कार्यक्रम को देखेंगे तो आपको आपके प्रश्न का उत्तर मिल जाएगा। कोशिश हमारी यही रहती है कि शेयरों को डिस्कशन में लेकर के आया जाए, हो सकता है आपके नाम से डिस्कशन ना हो। चलिए अगले आगे बढ़ते हैं और जरा अदानी समूह के बारे में अभी हालांकि बात की थी हमने, लेकिन आज चूंकि खबरों में है शेयर तो जरा स्क्रीन पर लेकर के आते हैं। आज आपको बता दें कि अदानी समूह के खिलाफ अब अमेरिका में जांच जो है उसकी शुरुआत हुई है और उसके चलते थोड़ा सा हम देख रहे हैं कि आज दबाव देखने को मिल रहा है। और ये जो पूरा मामला है ये ऊर्जा प्रोजेक्ट से जुड़ा हुआ ये पूरा मामला है और इसी के चलते दबाव दे, देखने को मिल रहा है। रिश्वतखोरी के आपके आरोप को लेकर के कि ब्राइब किया गया है, उसके चलते हम दबाव देख रहे हैं और इसके चलते अदानी पोर्ट्स में हम देख रहे हैं कि करीब पौने दो फीसद के आसपास की आज गिरावट देखने को मिल रही है। अदानी इंटरप्राइजेस करीब ढाई परसेंट नीचे है। अदानी समूह के बाकी शेयरों में भी हम देख रहे हैं कि आज दबाव देखने को मिल रहा है। सर इन जनरल आपका व्यू तो हमने जान लिया है, लेकिन चूँकि इस कार्यक्रम को हम अलग से अपलोड करते हैं तो हो सकता है पूरे दर्शक पूरा कार्यक्रम ना देखें, सिर्फ buzzing stocks देखें, तो आप एक बार फिर से अगर टिप्पणी कर सकें अदानी समूह को लेकर के। बीच बीच में खबरें आती रहती हैं सर इस पर।
देखिए, खबरें आती हैं तभी तो लोगों को यहाँ पर मौके भी मिलते हैं, नहीं तो अगर खबर ना आए तो ये तो फिर स्टॉक कुछ अलग ही लेवल पर ट्रेड हो रहा हो। और अभी मुझे ऐसा लगता है कि आपने चूँकि अदानी पूरे सेगमेंट की बात की तो जो आज करेक्शन दिख रहा है वो इसी का एक रीज़न है। मैं उस समय आप लोगों को जब बता रहा था तब इस बात को कह रहा था कि थोड़ा सा करेक्शन और दिखाई देगा और करेक्शन के लेवल्स मैंने आपको बताए हैं, जैसे कि इस समय अगर मैं अदानी पोर्ट को देखता हूँ तो करीब 1250 और 1220 के आसपास के लेवल्स आ सकते हैं और इन लेवल्स पर आने के बाद वापस अट्रैक्शन शुरू हो जाएगा। थोड़ा एक दो दिन इसका इम्पैक्ट रहेगा, लेकिन मार्केट में ये स्टॉक लॉन्ग टर्म पे काफ़ी अच्छे हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये थोड़ा सा जो न्यूज़ है उसकी वजह से एक डिप पे मिलने की प्रोबेबिलिटी बढ़ गई है।
हम्म चलिए आगे बढ़ते हैं और अब जरा बात कर लेते हैं paytm की। paytm के में क्या कुछ खबरें निकल करके आई हैं उसका ज़्यादा जिक्र करते हैं। आपको बता दें कि यहाँ पर सोमवार को आज की आज जो है कंपनी के शेयर में जो है अच्छी मजबूती देखने को मिल रही है और ये मजबूती शुक्रवार को भी इनफैक्ट देखने को मिली थी। एनपीसीआई से यूपीआई बिजनेस को जारी रखने के बाद से शेयर में लगातार बढ़त देखने को मिल रही है और अपर सर्किट लगता हुआ दिखाई दे रहे हैं। बीते दो सेशंस के अंदर 11 परसेंट की तेजी और इस शेयर को हमने इनफैक्ट फ्राइडे को भी डिस्कशन में लेकर के हम आए थे और यहाँ पर एसबीआई, एक्सिस और एचडीएफसी, येस बैंक के साथ सेवाएं जारी रहने को लेकर के एनपीसीआई की तरफ से मजबूती देखने को मिली थी और मॉर्गन स्टैनले की तरफ से कहा गया कि पाँच सौ पचपन रुपये के स्तर को ये शेयर छूता हुआ दिखाई देगा और उसी के चलते हम देख रहे थे कि paytm में शानदार मूव देखने को मिला। आज भी अपर सर्किट पे ही है। आ, ये रिकवरी है, छलावा है, क्या कहेंगे सर इसे, क्योंकि paytm भी अब जो है ऐसी विवादास्पद स्थिति में पहुंचता हुआ दिखाई दे रहा है।
देखिए, तीन सौ नवासी रुपये पे बाइंग फ्रीज के आसपास लगा हुआ है और 420 तक जाने की क्षमता है। देखिए, मैं 420 इसलिए नहीं कह रहा कि स्टॉक 420 है, <laughs> सिर्फ इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यहाँ से जो मोमेंटम है वो 420 तक अभी जाता हुआ नजर आ रहा है। और आ, फिलहाल स्टॉक की एक्टिविटी कुछ ऐसी ही है कि जो भी उतार या चढ़ाव में अगर आपको ऊपरी लेवल्स मिलते हैं तो इससे विदा करते चलिए, बाहर निकलते चलिए। लॉन्ग टर्म पे स्टॉक ये रखने लायक नहीं है, फिलहाल आपको दूरी बनानी चाहिए।
फिलहाल दूरी बनानी चाहिए, ये सलाह निकल करके आती हुई। और इस बीच जो है anup Engineering के शेयर को जरा स्क्रीन पर लेकर के आते हैं और देखते हैं कि यहाँ पर आखिर में क्या खबर निकल करके आई है। खबर यहाँ पर यह है कि आज उसका कंपनी के शेयर में काफ़ी शानदार मूव देखने को मिल रहा है।
हाँ, मैं शो पे हूँ, बात मत।
करीब पंद्रह परसेंट से ज़्यादा का उछाल यहाँ पर शुरुआती खबरों में देखने को मिल रहा था और बोनस की खबरों की यहाँ पर निकल करके आई हैं। इसके बाद से हम देख रहे हैं कि anup Engineering के शेयर में लगातार ये बढ़त देखने को मिल रही है। 20 मार्च को आप, आपको बता दें कंपनी की बोर्ड मीटिंग होनी है और उस बोर्ड मीटिंग में बोनस को लेकर के फैसला हो सकता है। अप्रैल 2023 से अब तक 100 परसेंट डबल हो चुका है, डबल से ज़्यादा की रैली यहाँ पर आ चुकी है anup Engineering के अंदर। काफ़ी शानदार मूव यहाँ पर देखने को मिल रहा है सर। अभी अगर हम देखें तो बोनस 20 मार्च को बोर्ड बैठक होनी है और यहाँ पर जो है बोर्ड बैठक में बोनस शेयर को लेकर के ऐलान हो सकता है। 20 परसेंट का अभी अगर हम देखें 15 परसेंट के आसपास की रैली Anup engineering में देखने को मिल रही है। पिछले एक महीने में करीब दस एक परसेंट की रैली देखने को मिली है, छः महीने में सैंतालीस परसेंट और एक साल में दो सौ सोलह से दो सौ सत्रह परसेंट की रैली देखने को मिल रही है। आपकी सलाह क्या होगी anup engineering में?
बिल्कुल देखिए, पॉजिटिव स्ट्रक्चर बना हुआ है और मुझे याद आता है विपुल जी, इस पे कई लोगों ने जब सवाल भेजना शुरू किया तब इस स्टॉक को मैंने ट्रैक करना शुरू किया। उससे पहले मैं इतना महँगा स्टॉक खासतौर से इंजीनियरिंग काउंटर से थोड़ा दूर रहता हूँ, लेकिन फिर भी मोमेंटम अच्छा है। अट्ठाईस सौ रुपये पे पास इसको किसी ने क्वेश्चन पूछा था, मैं उनका नाम तो नहीं याद कर पा रहा, लेकिन स्टॉक अच्छा है। बत्तीस सौ का टारगेट दिया था और अभी भी कहूँगा कि इसको आप बिल्कुल रखिए। लॉन्ग टर्म का अगर नज़रिया है तो एक बार इकतीस सौ इकतीस रुपये के पास चल रहा है, नंबर बड़ा बढ़िया है थ्री वन थ्री वन, और टारगेट इसका अब जाएगा थ्री फाइव डबल ज़ीरो तक, यानी पैंतीस सौ का लक्ष्य आने वाले समय में देखने को मिलेगा। तो मुझे लगता है उनतीस सौ के स्टॉप लॉस, थोड़ा लंबा स्टॉप लॉस आपको लग रहा होगा, लेकिन लंबी दूरी की चाल भी है और उतना आपको चलता हुआ नजर आएगा।
जी चलिए, इस बीच नितिन यादव जी कह रहे हैं विपुल सर जिंदाबाद जिंदाबाद। तो बहुत आप जिंदाबाद नितिन जी, बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों का ये जो प्यार और उत्साह रहता है यही हम लोगों की ऊर्जा बढ़ाता रहता है। सर Torrent Power पे बात हुई, बहुत सारे पावर शेयरों में बात हुई, लेकिन एक शेयर रह गया, मैं चाहूँगा कि इसको भी हम बजिंग में ही डिस्कस कर लें, हालांकि खबर नहीं है। टाटा पावर, टाटा पावर पे भी बहुत सारे सवाल आए हुए हैं। अब नाम लेना थोड़ा सा संभव नहीं होगा क्योंकि बहुत तेज़ी के साथ प्रश्न आते हैं चले जाते हैं, तो कम से कम बीसों सवाल टाटा पावर को लेकर के हैं, तो इसी buzzing stocks में ही हम इसको भी शामिल कर लेते हैं। खबरें यहाँ पर काफ़ी रही हैं हाल फिलहाल के अंदर, हम कई बार इसको चर्चा में लेकर के आए हैं। आपकी क्या सलाह रहेगी टाटा पावर को लेकर?
देखिए, पावर में तो मैंने अभी आपको बताया है कि ये जो एग्ज़ाम चल रहा है ना stock market का, उसका नाम है इलेक्शन, और इलेक्शन का एग्ज़ाम जैसे ही ओवर होगा ना, ये पावर सेक्टर भाग जाएगा और कितना भागेगा अब उसके लेवल्स तो आपको ज़्यादातर मिलते जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले रिजल्ट आउट कर लेते हैं कि हाँ यहाँ एग्ज़ाम अच्छा देना है तो पावर को पकड़ के रखिए। टाटा पावर के टारगेट की बात करें तो लॉन्ग टर्म पे टारगेट 550 है, चल रहा है इस समय तीन सौ नब्बे बानवे रुपये का और आ सकता है यहाँ से 450 का लेवल। तो मुझे लगता है समझ में आ रहा है, थोड़ा थोड़ा लेते चलना है, खरीदारी करते हुए चलना है। स्टॉक अच्छा है, न्यूज़ का इम्पैक्ट है और तेज़ी का ट्रेंड बना रहेगा।
तेज़ी का ट्रेंड बना रहेगा। तो ये फिलहाल जो है टाटा पावर पे राय निकल करके आती हुई, तो पावर सेक्टर को लेकर के काफ़ी डिटेल कवरेज हो गई है और buzzing stocks में भी दो पावर शेयरों पर बातचीत हो गई। तो फिलहाल buzzing stocks में इतना ही।